Hello students, welcome to ATP Star the super learning platform. तो देखिए बच्चों, आज के इस वीडियो में हम बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि IIT JEE क्रैक करने के लिए क्या आपको एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स चाहिए होता है या फिर सेल्फ स्टडी के थ्रू भी आप JEE जो वो क्रैक कर सकते हो। तो बच्चों इस छोटे से वीडियो को एंड तक जरूर देखना, काफी हेल्प जो वो आपको इससे मिलने वाली है, काफी क्लैरिटी जो वो आपके थॉट्स में यहाँ से आने वाली है। चलिए तो सबसे पहले देखो बच्चों, बात करते हैं कि एक एग्जाम को, JEE के एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपके पास में क्या होना चाहिए। आपके पास में एक राइट प्लान होना चाहिए, आपके पास में एक राइट डायरेक्शन होनी चाहिए, जो कि सेल्फ स्टडी में कहीं ना कहीं आप इसीलिए इसी वजह से लैक कर जाते हो, क्योंकि सेल्फ स्टडी का मतलब है कि आपके पास में सब कुछ मटेरियल है, आपके पास में लेक्चर्स है, सब कुछ आप देख सकते हो, लेकिन सही प्लान और डायरेक्शन के बिना आप कहां से स्टार्ट करोगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि आप कहां से स्टार्ट करोगे, कहां कौन सी डायरेक्शन में आपको जाना है, कौन सा सब्जेक्ट आपको पहले करना है, ये सब चीजें। तो सेल्फ स्टडी का जो सबसे बड़ा जो फ्लो नजर आता है वो आता है प्लान। जब तक बच्चों आपके पास में एक प्रॉपर प्लान नहीं होगा, उसके बिना आप टाइम बाउंडेड रह के वो सब चीजें जो वो नहीं कर पाओगे। सेकंड आता है बच्चों कांस्टेंट सोर्स ऑफ मोटिवेशन। तो यहां पे देखो अगेन मैं वही बोलूंगा कि जो डेडिकेटेड बच्चा है वो लगातार मोटिवेट होता रहता है, वो मोटिवेट होता रहता है अपने ड्रीम से। लेकिन ज्यादातर जनता ऐसी नहीं है। ज्यादातर जो जनरली बच्चे होते हैं उनका जो मोटिवेशन का सोर्स होता है या फिर उनका जो मोटिवेट जो वो दूसरे के भरोसे या खुद के भरोसे जो रह पाते हैं वो बड़ा ही कम टाइम होता है। उनको क्या चाहिए होता है कि उनको कोई जो भी उनका मेंटर है वो लगातार उनको गाइड करता रहे, बार बार उनको थोड़ा सा मोटिवेट करता रहे, ताकि वो लंबे टाइम तक जो है वो हार्डवर्क करते रहे। तो आप सेल्फ स्टडी अगर करते हो तो बच्चों आपको हाईली सेल्फ मोटिवेटेड जो वो रहना पड़ेगा, उसके बाद में आप जो वो एग्जाम जरूर क्रैक कर सकते हो। उसके बाद में आता है इवेल्युएशन। बच्चों आप जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे होते हो, जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे होते हो तो आपको एग्जैक्टली नहीं पता होता कि कितने टाइम में आपको टेस्ट देना है, कितने टाइम में क्या करना है। तो आपने सपोज पढ़ तो बहुत सारा लिया, सब पढ़ बहुत सारा पढ़ लिया, लेकिन उसके बाद में खुद को इवेलुएट कैसे कर पाओगे कि आपको इसके बाद में आता कितना है, क्या जो JEE के लिए जो चाहिए होता है उतनी तैयारी आपकी हो पाई है या नहीं हो पाई, तो उसको इवेलुएट कैसे कर पाओगे। तो उस इवेलुएशन के लिए जरूरी होता है कि आपको एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स हो, जहां पे पूरा प्लान हो, जहां पे आपको सब कुछ बताया जाए कि ये आपकी परफॉर्मेंस है, ऐसा आप कर रहे हो, आपको इतना और करने की जरूरत है। अगला बच्चों एक पॉइंट आता है आपके पास में राइट मटेरियल और ये टाइम मैनेजमेंट, ये दोनों सेम चीजें। सेल्फ स्टडी में काफी बार अपने पास में ऐसा होता है कि मटेरियल जो दुनिया भर का है, क्योंकि कहीं पे भी बच्चों मटेरियल की कमी नहीं है, अच्छा मटेरियल भी बहुत सारी जगह है और काफी जगह अच्छा मटेरियल नहीं भी है, लेकिन अब अपने को चूज करना कि अपने लिए राइट मटेरियल कौन सा है। तो काफी बार तो अपना टाइम जो वो इसी सब चीजों में, इन्हीं सब चीजों में बच्चों वेस्ट हो जाता है कि राइट मटेरियल कौन सा है, इसकी तलाश में ही हम भटकते रहते हैं। लेकिन अगर एक आप ऑर्गेनाइज्ड कोर्स, कोई भी कोई भी ऑर्गेनाइज्ड कोर्स बच्चों हो सकता है, अगर वो आप ज्वाइन करते हो, अगर वो आप ज्वाइन करते हो तो इसका मतलब कि आपको उनके मटेरियल पे फेद है, आपको उनके लेक्चर्स पे फेद है, तो उसके बाद में आपको मटेरियल के अलग भटकना नहीं पड़ेगा। टाइम मैनेजमेंट का मतलब बेसिकली क्या होता है कि जब आप बच्चों सेल्फ स्टडी कर रहे होते हो तो आपको पर्टिकुलरली नहीं पता होता कि कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम चाहिए, कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम देना, कौन से चैप्टर्स को कितना टाइम देना है। लेकिन अगर बच्चों आप एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स करते हो, अगर आप एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स का हिस्सा बनते हो तो वहां पे लगातार आपको गाइडेंस मिलती रहती है, वहां पे लगातार आपके टीचर्स के द्वारा आपको बताया जाता है कि बच्चों इस सब्जेक्ट में इतना टाइम दो, इस चैप्टर में इतना टाइम दो, इस चैप्टर की इंपॉर्टेंस ज्यादा है, इस चैप्टर को ज्यादा टाइम दो। तो ये सारी चीजें जो एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स में आपको बताते रहते हैं। अगली चीज जो सेल्फ स्टडी में जो सबसे बड़ा फ्लो, जो सेल्फ स्टडी मतलब जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि बच्चा जो JEE क्रैक कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, वो बच्चों सबसे बड़ी प्रॉब्लम है डाउट सोल्विंग। आपने पढ़ लिया, बहुत सारा पढ़ लिया, बहुत अच्छा पढ़ भी रहे हो, आपके पास मटेरियल अच्छा है, लेक्चर्स अच्छे हैं, लेकिन जब तक जब तक आपके माइंड में जो डाउट्स आएंगे वो लगातार सोल्व नहीं होंगे तब तक आप कैसे आगे बढ़ पाओगे। कई बार ऐसा होता है कि अपने पास में डाउट्स जो बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं, फिर हम सोचते हैं कि एक साथ कहीं ना कहीं से हम पूछ लेंगे। बट बच्चों डाउट सोल्विंग का मतलब होता है कि प्रॉपरली जैसे आज आपके माइंड में कोई डाउट आया तो वो आज के दिन में रिजोल्व होना चाहिए। बहुत सारी, क्योंकि डेली के डेली आप जब जितना ज्यादा पढ़ोगे उतने ज्यादा डाउट जो वो भी आपके आते जाएंगे। तो ये जो डाउट सॉल्विंग वाला काम है वो बच्चों ऑर्गेनाइज्ड कोर्स। अब ऑर्गेनाइज्ड कोर्स का मतलब भी ये सारे पैरामीटर, वो ऑर्गेनाइज्ड कोर्स बच्चों अच्छा होगा जिसके अंदर ये सारे के सारे पैरामीटर जो वो फुलफिल हो रहे हों। क्लियर है इतनी चीज? अब जैसा कि बच्चों आपको पता है कि ATP STAR का भी जो Crash Course है, एक ऑर्गेनाइज्ड कोर्स है बेहतरीन सा आरबीसी 3.0 वो लॉन्च हो चुका है। उसकी क्लासेज जो है, उसकी क्लासेज जो वो बच्चों आज से स्टार्ट हो चुकी हैं। तो अब इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं। सबसे पहला जो आपको डाउट हो सकता है कि फैकल्टी टीम यहाँ पे कौन होगी, तो बच्चों आप ऑलरेडी यहाँ पे फैकल्टीज को जानते हो, जैसे मैथ्स में मैं हूं, रौनक सर हैं, विवेक सर है, सब मिलके बच्चों आपको पढ़ाएंगे। बाकी भी सब्जेक्ट्स की जो फैकल्टीज है उनको आप ऑलरेडी जानते हो, सब वही लोग हैं जो यूट्यूब पे आपको पढ़ाते हैं, वही बच्चों इस बैच में पढ़ाने वाले हैं। अगला सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है बच्चों, JEE MAIN और JEE एडवांस दोनों की अप्रोच, दोनों की डायरेक्शन जो है वो बहुत डिफरेंट होती है। तो वो एक एक कोर्स के थ्रू आप दोनों एक साथ पैरेलल में नहीं कर सकते। तो इसी के लिए बच्चों यहाँ पे ATP STAR में जो आरबीसी 3.0 बैच है इसके अंदर JEE MAIN और JEE एडवांस दोनों के लिए अलग-अलग बैचेस जो वो बच्चों यहाँ पे रहने वाले हैं। तो जिस पे भी आप फोकस करना चाहते हो वो वाला बैच जो बच्चों आप ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद में एओटीएस, जैसा कि बच्चों मैंने वहां पे बताया था कि आप इवेल्युएट कैसे करोगे सेल्फ स्टडी और उसमें आप इवेल्युएट कैसा करोगे कि आपको खुद को कितना आता है, तो उसी के लिए यहाँ पे एक बहुत ही फेमस टेस्ट सीरीज जो एटीपी के एओटीएस वो बच्चों इसी कोर्स के साथ में आपको फ्री दी जाएगी, जहां पे बहुत बहुत अच्छे टेस्ट जो है वो डले हुए हैं, न्यू पैटर्न के टेस्ट जो वो भी बच्चों इसमें आने वाले हैं। तो आप इजीली वहां से खुद को इवेल्युएट कर पाओगे कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो या नहीं जा रहे हो। अगला बच्चों आता है कि आरबीसी 3.0 की जो थोड़ी सी अगर और मैं आपको खासियत बताऊं कि जैसे कुछ बच्चों को चाहिए होता है, क्योंकि Crash Course में तो क्या होगा बेसिकली मतलब थ्योरी का रिवीजन होगा और क्वेश्चंस होंगे, बट कुछ बच्चों को चाहिए होता है कि कुछ चैप्टर्स वो डिटेल में थोड़ा पढ़ें।
तो उनके लिए, उस चीज के लिए बच्चों वहां पे आपको कॉन्सेप्ट वीडियो जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, तो इसके थ्रू भी आप चैप्टर जो अपना कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद बच्चों इसके एनरोलमेंट जो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, इसके एनरोलमेंट आगे भी चलते जाएंगे, बट अगेन जितना सही टाइम पे बच्चों आप इस बैच को ज्वाइन कर लोगे उतना ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि टाइम, टाइम की इंपॉर्टेंस बच्चों बहुत ज़्यादा है। टाइम जो है वो आपका बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होना चाहिए और साथ साथ में आपके पैसे भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होने चाहिए। तो इसी के लिए बच्चों कल से, कल से इस बैच में जो फी हाइक होने वाली है, कल से इस बैच में फी हाइक होने वाली है। आज लास्ट डे है नॉर्मल फी का, तो अगर आज बच्चों आप एनरोल कर लोगे तो फी, आपका टाइम भी अच्छा बच जाएगा, रेगुलर बेसिस पे आप लेक्चर दो देखना स्टार्ट कर पाओगे और साथ ही साथ में कुछ मनी जो है वो भी आप बचा पाओगे। उसके बाद में है कि इस कोर्स में डाउट सोल्विंग, डाउट सोल्विंग का जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं बच्चों, आपको एक एटीपी गुरु का कॉन्सेप्ट पता होगा, जिसके अंदर ATP STAR के अंदर अलग से भी कुछ फैकल्टीज होते हैं जो आपके सिर्फ डाउट्स बताते हैं। हम लोग जो लोग आपको पढ़ाएंगे वो तो डाउट्स जो वो बताएंगे बताएंगे। क्लासरूम वाले बच्चों को ज्यादा टेंशन नहीं है, जो यहाँ पे कोटा के डायरेक्टली हमसे पढ़ेंगे उनके लिए तो हम अवेलेबल हैं ही हमेशा, कभी आप डाउट पूछ सकते हो। बट जो बच्चे ऑनलाइन भी पढ़ने वाले हैं उनके लिए भी बच्चों डाउट सोल्विंग की फैसिलिटी जो बहुत अच्छे से अवेलेबल आपको कराई जाएगी। ओके, चलिए तो लास्ट में मैं एक बार अगर कुछ बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि सर बैच में एनरोल कैसे करना है, तो वो बच्चों मैं आपको एक बार बता देता हूं कि कैसे यहाँ पे आपको इस बैच में एनरोल कर सकते हो। तो पहली चीज तो आप वेबसाइट के थ्रू भी इसके अंदर एनरोल कर सकते हो, ऐप के थ्रू भी बच्चों एनरोल कर सकते हो। तो वेबसाइट का मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, सेम यही प्रोसीजर, सेम यही प्रोसीजर जो बच्चों ऐप के थ्रू आपका रहने वाला है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, होम पेज पे जाना है, ATP STAR के होम पेज पे जाके साइन इन करना है, जैसे अभी मैंने अपने नाम से कर रखा है, तो साइन इन करना है। उसके बाद में बच्चों आपको जाना है ATP STAR बैचेस पे, स्टार बैचेस पे। स्टार बैचेस में जाओगे तो आपके सामने बहुत सारे बैचेस, वॉरियर, ग्लेडिएटर, ये सब आपको दिखेंगे। और वहां पे बच्चों आपको एक बैच नजर आएगा आरबीसी 3.0, आरबीसी 3.0 बैच जो बच्चों नजर आएगा। चाहे आप JEE MAIN के लिए एनरोल करना चाहते हो, चाहे JEE एडवांस के, क्योंकि जो बच्चे ऑनलाइन रहने वाले हैं उनको बच्चों वो दोनों ही मेंस और एडवांस दोनों के ही लेक्चर जो वो अलग-अलग से मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे जब आप जाओगे, यहाँ पे जब आप जाओगे तो लास्ट में बच्चों एनरोल नाउ का ऑप्शन आएगा और यहां से आप अपना एनरोलमेंट जो वो कर सकते हैं। ओके बच्चों, तो I hope कि आपकी जो ये एक बहुत बड़ी क्वेरी जो रहती है कि सेल्फ स्टडी के थ्रू, सेल्फ स्टडी के थ्रू जो है क्या हम एक वो अच्छी रैंक जो है वो अचीव कर सकते हो, तो बच्चों कहीं ना कहीं बिल्कुल आप कर सकते हो। बट कुछ एक जो छोटे-छोटे पॉइंट्स जो मैंने आपको बताया कि सेल्फ स्टडी में ये पॉइंट्स में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, अगर आप उन पे अच्छे से काम कर पाओ, अगर आप सही डायरेक्शन में खुद से प्लान कर पा रहे हो, तो बिल्कुल आप सेल्फ स्टडी जो उसके थ्रू कर सकते हो। और अगेन अगर आपको ऑर्गेनाइज कोर्स बच्चों ज्वाइन करना है तो आरबीसी 3.0 बैच जो वो आपके लिए है। ओके बच्चों, तो अगेन बेस्ट ऑफ लक।